नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, जो भी मेरी coronavirus की रिकवरी की जर्नी रही है, मैंने कहा था मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा, तो ये उसी सीरीज़ का दोस्तों चौथा वीडियो है। इस पे मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो coronavirus पे मैं जो वीडियो सीरीज़ बना रहा हूँ दोस्तों, भले ही उस पर आप एक भी लाइक ना करें, मगर कम से कम एक लोगों को ज़रूर शेयर करें ताकि लोगों में अवेयरनेस आए। दोस्तों, pulse oximeter क्या है और ये क्या चेक करता है, और coronavirus जब किसी को हो जाता है तो उसमें इसका क्या उपयोग है। दोस्तों, आप लोगों को ही पता है कि coronavirus के कुछ लोगों में माइल्ड सिम्टम आते हैं और कुछ में जो है थोड़े से ज़्यादा सिम्टम आते हैं। और जब दोस्तों इसमें यह भी देखा गया है कि कई लोगों की जो सांस है, जो ऑक्सीजन का लेवल है, वो कम होने लगता है। अभी दोस्तों दिल्ली गवर्नमेंट ने जो आइसोलेशन की स्कीम स्टार्ट की थी, उसमें क्या करते हैं दिल्ली गवर्नमेंट में कि आपको होम आइसोलेशन कर दिया जाता है और दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा ये एक pulse oximeter भी दिया जाता है। इसमें होता यह है दोस्तों कि आपके पास 10 दिन तक लगातार फ़ोन आएगा गवर्नमेंट की तरफ से और आपसे पूछा जाएगा कि आपकी पल्स कितनी चल रही है, ऑक्सीजन का लेवल कितना है, टेम्परेचर कितना है, ये सब चीज़ें पूछी जाती हैं। तो टेम्परेचर के लिए तो दोस्तों आपके पास होगा थर्मामीटर। वैसे दोस्तों मैं आपको बताऊं, इस टाइप का जो थर्मामीटर होता है वो काफ़ी रिलायबल होता है, जो पारे वाला होता है। दोनों तरीके के आते हैं वैसे तो, इलेक्ट्रॉनिक वाले भी होते हैं और ये पारे वाला भी होता है। आपके पास जो भी हो सही है। अब ये जो हमारे आप देख रहे हैं इस समय पर, ये है pulse oximeter. इसे कैसे चेक करते हैं ऑक्सीजन का लेवल, ये मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। इसके अंदर बैटरी पड़ती है, बैटरी ऑपरेटेड है। पीछे आप देखेंगे तो इसके अंदर छोटे वाले जो सेल होते हैं दो, जो कि रिमोट में लगते हैं, वही वाले इसके अंदर सेल लगते हैं। अब इसमें दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर फिंगर कैसे डालकर जो है आप इसमें अपना ऑक्सीजन का जो लेवल है वो चेक कर सकते हैं। अभी दोस्तों क्योंकि मैंने एक हाथ से मोबाइल पकड़ रखा है इसलिए थोड़ी सी, अब देखिए जैसे कि मैंने इसके अंदर मिडिल वाली फिंगर जो है मैंने इसके अंदर इंसर्ट कर दी है। अब यहाँ पर जो ये बटन है इसे आपको दबाना है। इस बटन को आप दबाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे, देखिए नीचे पल्स चल रही है और ऊपर ऑक्सीजन का लेवल, यानी कि इस समय जो ऑक्सीजन का सेचुरेशन है ब्लड में वो आप देख सकते हैं 98 है, मगर जो पल्स है वो चल रही है 105, 106। वैसे तो दोस्तों दिल की धड़कन 72 होती है, क्योंकि मैं लगातार बोल रहा हूँ इस वीडियो में तो एनर्जी लगती है, बीपी बढ़ ही जाता है, तो आप ये समझ सकते हैं कि 104 या 105 चल रही है। ऑक्सीजन का लेवल 98 जो है वो सही माना जाता है। मेरे को जो जानकारी दी थी उसमें यह बताया गया था कि अगर आपका ऑक्सीजन का लेवल 94 या 93 आता है, इससे कम आता है, तो आप हमें फ़ोन कीजिएगा, हम आपको हॉस्पिटल में एडमिट कर देंगे। मगर जो pulse oximeter में जो रीडिंग थी वो हमेशा 98, 99 रही, यानी कि जो ऑक्सीजन का लेवल था वो कम नहीं हुआ और कोई प्रॉब्लम नहीं हुई।
क्या बहुत सारे अभ्यर्थी होंगे जो कहेंगे कि भाई हम इसे परचेज़ करना चाहते हैं, तो आप ये आपको मेडिकल शॉप पे मिल जाएगा। मगर इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो भी आप Pulse Oximeter लें उसकी कम से कम 1 साल की गारंटी होनी चाहिए। किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं मेडिकल स्टोर पे। और यदि कोई प्रॉब्लम नहीं भी है तो फिर लेने की क्या आवश्यकता है, अगर आपके पास है तब भी ठीक है। मगर क्योंकि कई लोग पूछ रहे थे कि ऑक्सीमीटर क्या होता है, पहले मैं भी सोचता था पता नहीं क्या कोई ऑक्सीजन का सिलेंडर वगैरह लगा होता है या क्या होता है क्या नहीं, मगर फ़िलहाल अब देखिए 2-4 दिन में मुझे इसे जमा करना होगा दिल्ली गवर्नमेंट को, जैसे ही मेरा आइसोलेशन ख़त्म हो जाएगा। और दोस्तों आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जो आप लोगों की तरफ से मुझे वेल विशेज़ मिली और आप में से बहुत सारे अभ्यर्थी लोगों ने जो है बहुत प्रार्थना की, इसकी वजह से जो हमारी रिकवरी थी वो बहुत जल्दी हुई और अभी भी रिकवरी चल ही रही है देखा जाए तो, और बहुत जल्दी हो भी जाएगी। क्योंकि दोस्तों कुछ सिम्टम ऐसे होते हैं पोस्ट कोविड, यानी कि जब कोविड हो जाता है उसके बाद धीरे धीरे जैसे वीकनेस है, जैसे टेस्ट वगैरह है, इसे जाने आने में जो है थोड़ा सा समय लग जाता है, ठीक है। तो मैंने आपको Pulse Oximeter का एक डेमो करके दिखाया। इसमें आपको एक तो पल्स पता चलती है और साथ में ऑक्सीजन का लेवल। अगर आप इसकी कीमत पूछे दोस्तों तो ये अप्रोक्सीमेट 1200 से 1500 के बीच में आपको 1 साल की गारंटी वाला मिल जाएगा, ठीक है। और इस बीमारी से इतना ज़्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप प्रॉपर सेफ्टी को फॉलो करेंगे तो जो है आप खुद भी अपने आप को बीमारी से बचा पाएंगे और साथ में अपने परिवार वालों को भी, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि दोस्तों ये बीमारी फैलती बहुत ज़्यादा है। मेरे से जब मेरे को हुआ दोस्तों और मेरे जो संपर्क में जो भी लोग आए थे किसी को नहीं हो पाया। उसका कारण सिर्फ यही था कि मैंने आखिरी दिन तक क्या अभी भी मैं प्रोटेक्शन पूरी इस्तेमाल कर रहा हूँ, यानी कि मास्क वगैरह पूरा लगाना, और ऐसा नहीं है कि यह हवा में उड़ रहा है आपको एकदम से हो जाएगा, ठीक है। और भी जो आपकी क्वेरी हो कोरोना से रिलेटेड आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा जितना भी मेरा ये कोविड रिकवरी की जर्नी है उससे मैं आप लोगों के रिप्लाई दे पाऊँ। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, यही आपकी जिम्मेदारी है दोस्तों। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।